और आप इसमें पढ़ते नहीं बल्कि सीखते हैं। सोनू जी पटेल आपका कमेंट आ रहा है, आ, कालू मुल्ला कमेंट आ रहा बच्चा, विशाल सिंह, पवन, शुभम, एजुकेशन गेमिंग, विजय मिश्रा, लाला राम, उमेश शुक्ला, सबका कमेंट आ रहा है। तो बच्चों कल हमने जो एक क्वेश्चन पढ़ा था बड़का भाग वाला, उसमें थोड़ा सा मुझे लगता है काफ़ी लंबा हो गया था, इसमें स्पेस नहीं था, तो उसमें थोड़ा मिस्टेक भी हो गया था, तो उसके बारे में हम बात करेंगे बाद में, क्योंकि वो बड़ा क्वेश्चन है। पहले छोटे क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। एक्सरसाइज 1.3 class9 का एनसीईआरटी मैथमेटिक्स, इसमें हम आपको सबसे पहले बताएंगे क्वेश्चन नंबर सातवां, सातवां के बाद हम आपको छठवां भी बताएंगे। सभी बच्चे जल्दी से क्लास को शेयर कर दो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, खाचा पाचा जहां भी जो भी चलाते हो हर जगह भेज दो। हम्म, तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, एकदम मस्त चल रहा है एकदम। चलो बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। तो बच्चों सभी किताब लिए हो ना एनसीईआरटी वाली? भैया देखो बिना किताब के कुछ होता नहीं है। वैसे जैसे तुम बाराती जा रहे हो, दूल्हा घर ही छोड़ दो, चल भैया तुम भैंस वैंस चराओ, तो दुल्हन कैसे आएगी? बिना दूल्हा के तो आएगी नहीं कि तुम्हारे साथ आ जाएगी। समझ रहे हो ना? एग्जाम्पल अच्छा है ना। तो उसी तरह से अगर तुम किताब नहीं लिए हो तो तुमको गणित नहीं आएगी। हम्म, तो किताब लेके बैठा करो। चलो सुनो, कह रहा कि एक ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हों। ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार, मतलब आपको थ्री नंबर ऐसे लिखना है जिनके decimal expansion non terminating and non repeating हो। Non terminating and non repeating का बच्चा जो इंग्लिश है बड़ी खतरनाक है, पता है कैसे है इसकी English? Non terminating and non repeating की जो मतलब हिंदी है, हिंदी इसकी है अनवसानी अनावर्ती। ठीक है, तो समझो यहाँ पर जैसे कोई भी नंबर को अगर हम भाग देते हैं, उसमें से मैं तीनों लिख दे रहा हूँ, आप दिमाग लगा लो। एक अंडर रूट दो हो जाएगा, एक अंडर रूट तीन हो जाएगा, और एक और का हो जाएगा भाई, पाई का मान भी वैसे होता है। हाँ, इनका जो दशमलव प्रसार है आप करोगे तो वो तो शांत नहीं आएंगे। कुछ समझ पा रहे हो कि नहीं? अभी मैं शुरू नहीं करा हूँ पढ़ाने, अभी तो तुम हंड्रेड पूरा करोगे तब मैं शुरू करूंगा। अभी तो मैं आपको एक डेमो दिखा रहा हूँ, ट्रेलर है अभी, ये मूवी तो बाकी ही है। चलो क्वेश्चन सभी पढ़ लिए, किताब लिए हो, पहले ये बताओ। Good evening Arvind ji, good evening DP, good evening Smriti Vidyarthi, good evening mister Nikul भाई, गुड इवनिंग जयश्री, सबको गुड इवनिंग। कुलविंदर कौर, मुझे कुछ नहीं सुन रहा है क्या? बाकी सबको सुन रहा है? हाँ सबको सुन रहा है, तुम वीडियो चलाई नहीं ना इसलिए नहीं चल रहा है।
तो सभी बच्चे जल्दी से फटाफट शेयर कर दो भाई, हंड्रेड पूरा करो, उसके बाद हम लोग शुरू करते हैं। स्टार्टिंग में हम लोग इसीलिए वेट करते हैं पाँच दस मिनट की, बच्चे आप लोग शेयर करते हो, बच्चे आते हैं, हंड्रेड प्लस हो जाते हैं तो फिर हम लोग पढ़ते हैं। हम्म, चलो तब तक मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ जब तक बच्चे आए। ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार, थोड़ा सा इंतजार कर लो आप लोग, बच्चे आने दो पहले, दो मिनट इंतजार कर लो बस, और इंतजार ना करो, शेयर करो आप लोग, जिससे बच्चे जुड़े नहीं तो इंतजार करते रहोगे। आपके पास अगर एक दो तीन मोबाइल है ना तो सब में चला लो। जिनके दशमलव प्रसार, जिनके दशमलव उधर दिख रहा है, दिख रहा है तो काहे मौका छोड़े। दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हूँ, अनवसानी अनावर्ती हूँ। देखिए अब मुझे लगता है कि बच्चे आ गए हैं, अभी कुछ और बचे हैं। रिया पटेल, हाँ कमेंट आ रहा तुम्हारा, ठीक है। सुरजीत कुमार, सबका कमेंट आ रहा है। भैया सभी बच्चे अपने व्हाट्सएप स्टेटस में क्लास की लिंक को लगा दीजिए, जैसे तुम प्यार मोहब्बत वाले नगमे लगाते हो ना, वैसे इसको भी लगा दो, कुछ बच्चों को फायदा हो जाएगा, भला हो जाएगा किसी का। चलो Meenakshi Sahu good evening, Divyansh Rajput ji good evening. सभी फटाफट शेयर करो, तुरंत दबा के शेयर करो, हंड्रेड पूरा करो और स्टार्ट करो, स्टार्ट करो, नहीं करोगे नहीं एक लपोटा मारेंगे, जान लो। शेयर नहीं करते हो बस यही कहते हो स्टार्ट करो स्टार्ट करो, जैसे लग रहा है कोई हम मतलब बिजली की मशीन है कि बटन दबाए तो बस शुरू हो जाए। पहले हंड्रेड बच्चे तो पूरा करो ना। हाँ बस थोड़े से और बचे हैं, जो बच्चे नहीं शेयर किए हैं फटाफट शेयर कर दें, सेशन को लाइक कर दें, बस हम शुरू करें। हमें थोड़ा शौक लगी है कि हम खड़े होकर यहाँ भाषण दें। हाँ भाषण तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी देते हैं, पिछले सात साल से दे रहे हैं, हम थोड़ी भाषण देने वाले हैं। चलो तो भाइयों और बहनों कह के हम नहीं बोलने वाले हैं, समझ रहे हो ना। जो बच्चे शेयर करने गए हैं वो आ ही रहे होंगे, जैसे आएंगे वैसे पूरा हो जाएगी संख्या, मुझे पता है। शुभम कमेंट आ रहा बच्चा। रवि राज बोल रहे हैं एलसीडी पे पढ़ाओ अच्छा लगता है। बेटा अच्छा तो बहुत कुछ लगता है ज़िंदगी में, आ, जो अच्छा लगता है ज़रूरी नहीं वो हमारे लिए अच्छा ही हो, हम्म इसलिए जो अच्छा लगे उससे दूर रहो।
हम इंतज़ार कर रहे हैं किसी के आने का कि हंड्रेड लाइव हो जाए तो शुरू करें। अगर तुम्हें पढ़ना है तो फटाफट शेयर कर दो। हाँ फटाफट शेयर कर दो। हम्म? हम इंतज़ार कर रहे हैं किसी के आने का कि हंड्रेड लाइव हो जाए तो शुरू करें। अगर तुम्हें पढ़ना है तो जल्दी से शेयर करो सभी बच्चे अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, हर जगह शेयर करो फटाफट। जिनका वीडियो नहीं चल रहा है इस दी गई लिंक पर क्लिक करें, तुरंत चलेगा। भाई जिनका वीडियो नहीं चल रहा है उनको देखो मैं लिंक भेज देता हूँ। जो आ गए हैं वो नहीं जाएंगे, सिर्फ शेयर करने जाएंगे, बस तुरंत आएंगे। अब हम एक मिनट और रुकने वाले हैं, क्लास शुरू हो रही, टाइम हो चुका है बच्चा, क्योंकि दस मिनट लगता है लोगों को नोटिफिकेशन मिलने में। खूब दबा के शेयर करो फटाफट। कुलविंदर कौर, देखो मैंने लिंक भेज दिया है, अगर आपका नहीं चल रहा था तो देखो अब आपका चलेगा। अजय चौधरी, शिवम, चलो बच्चा फिर शुरू किया जाए। बच्चे लगभग जुड़ गए हैं, पूरा हो गए हैं। भाई जो बातचीत करेंगे पहले समझ लें, उन्हें हम ब्लॉक कर देंगे बिना कुछ बोले। इसलिए अगर तुम्हें पढ़ना है तो ठीक है, अगर किसी जुगाड़ के लिए आए हो तो बेटा यहाँ से निकल लो, तुमने बहुत मार पड़ेगी, समझ रहे हो ना। जिनको पढ़ना सिर्फ वही रुकेंगे, बाकी निकल लो तुरंत, कल्ले पे निकल लो, सिर्फ पढ़ने वाले रुकेंगे बस। हेलो काजल कैसी हो, पूजा तुम कैसी हो, तो हम लाते लात मारेंगे जान लो अगर ऐसा किया तो, समझ रहे हो ना। थोड़ा सा बुरा लग रहा होगा सुन के, लेकिन तुम समझ रहे हो। चलो तो बच्चे जुड़ गए हैं, फिर शुरू करते हैं आज की क्लास। गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। मैं Rajkumar आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR STUDY में। तो बच्चों class9 की आपकी मैथमेटिक्स की लाइव चल रही थी, जिसमें आप लोगों ने अभी तक पांच क्लासें पढ़ लिया है और छठवीं क्लास आज आप पढ़ेंगे। छठवीं क्लास में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज नंबर, एक्सरसाइज नंबर कौन सा, 1.3 क्वेश्चन नंबर 7, ठीक है, 1.3 का क्वेश्चन नंबर 7। अगर आपके पास एनसीईआरटी किताब है तो चाहे आप सीबीएसई बोर्ड के हैं, यूपी बोर्ड हैं, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Haryana board, Kerala, Karnataka, कोई भी आपका बोर्ड है, कहीं से भी आप हो ऑल इंडिया में, भारत देश में, तो सबके लिए ये इम्पॉर्टेंट है। ये आपकी किताब में है, आपके सिलेबस में है।
अगर आपकी कोई राज्य की एनसीईआरटी बुक है, केंद्र की एनसीईआरटी नहीं है, तो आप में ये क्वेश्चन होगा, लेकिन थोड़ा सा आपका चैप्टर या फिर आपका एक्सरसाइज आगे पीछे हो सकता है, लेकिन ये है आपकी किताब में कहीं ना कहीं, ठीक है। इसलिए समझना है सबको, पढ़ना है सबको, बाद में किताब खोजोगे तो मिल जाएगा, ये किताब में है, ठीक है। सुनो, कॉन्सेप्ट समझ लो। कह रहा है कि ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हैं। इनको हम इंग्लिश में भी बताएंगे। हमें क्या करना है, थ्री ऐसे नंबर रिटर्न करना है, यहाँ पर लिखना है तीन ऐसे नंबर जिनके डेसिमल एक्सपेंशन, दशमलव प्रसार का मतलब होता बच्चों डेसिमल एक्सपेंशन, अनावसानी अनावर्ती बड़ी खतरनाक हिंदी है, non terminating and non repeating हो। समझ रहे हो ना, जब मैंने शुरू किया था नंबर सिस्टम बताया था बेटा कि टर्मिनेटिंग नंबर क्या होता है, नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन क्या होता है, बहुत अच्छे से पढ़ाया था, तब तो तुमको काजल याद आ रही थी, हाँ, तो कहाँ से आएगा। चलो देखो समझो, मनोज सिंह आ रहा समझ में ना बच्चा। तो देखो अगर हम अंडर रूट टू इसके दशमलव प्रसार की बात करें तो हमको भी पता है, तुमको भी पता है, वन पॉइंट फोर वन फोर ऐसे समथिंग होता है डॉट डॉट, ये खत्म नहीं होता है। बोलो खत्म होता है क्या? ना तो खत्म होता है ना ये रिपीट होता है। मैंने बहुत पहले पढ़ाया, अगर तुमने पढ़ा होगा तो तुम्हें मालूम है, नहीं पढ़ा है तो भगवान जाने। ये छठवीं क्लास है, अगर आपने इसके पहले की पांच क्लास नहीं देखा है तो आप देखो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल सकती है, आप उस पांच क्लास को देख लेना। एक काम और भी कर सकते हो आप लोग, वो क्या है ना, चैनल पे प्लेलिस्ट बनी है, उसमें भी पिछली पांच क्लासें हैं, उनको देख लेना। भाई तुम साइलेंट हो जाओ, नहीं तुमको तो हम फोड़ के बहा देंगे। तुमको नहीं मालूम हमारे बड़े नालायक लड़के हैं, वो हर समय फ़ोन करते हैं। चलो, तो अगर हम अंडर रूट तीन की बात करें तो इसका क्या होता है, थ्री पॉइंट क्या होता है भाई, वन फोर वन समथिंग होता है ना, one four one something five nine ऐसे कुछ होता है ना। आप लोग कहोगे ये क्या है, कहाँ से आता है, कहाँ से आता है भैया? ये रिपीट नहीं होता ना तो ये ख़त्म होता है। ये ऐसी बीमारी है ना, बहुत बड़ी महामारी है, कोरोना की दादी है, ना तो रिपीट होगा ना ख़त्म होगा। पाई का मान आप सभी जानते हो, पाई का मान कितना बोलते हैं? अरे ये पाई का मान है दादा जो मैंने यहाँ रखा है, three point one four one five nine, ये पाई वाला ही है। इसका वाला देखो, अभी हम इसको आपको निकाल के दिखा देंगे। अभी कहोगे ये पता नहीं कहाँ से लिख दे रहे हैं, देख देख लिख रहे हैं, बिना देखे लिख रहे हैं, आप कंफ्यूज होगे ना। अभी मैं आपको इसको निकाल के दिखाऊंगा कैसे आता है, देखो ध्यान दो। ये वन पॉइंट सेवन समथिंग आता है।
देखो भैया ये आता कैसे है, मैं बताऊं इसके बारे में क्या? हाँ समझो इधर साइड में बेटा पवन यादव पढ़ लो तो अच्छी बात है, हिमांशु वर्मा ठीक है, गुड इवनिंग। देखो समझो बच्चों, जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि चार का वर्गमूल क्या होगा, तब तो तुम लपाक से बता दोगे कि गुरुजी दो ही होगा। हाँ, अगर मैं तुमसे पूछूं कि पच्चीस का वर्गमूल क्या होगा तो लल्लू लाल बता देंगे पाँच होगा। लेकिन अगर मैं तुमसे पूछूं कि भैया दुई का वर्गमूल कितना होगा, तो तुम लटक जाओगे जुरा नाम जैसे। हाँ, तो फिर तुम्हारे मुंह से आवाज़ नहीं निकलेगी, कहोगे दुई का क्या होगा, हम इसका तो होता ही नहीं है। होता है, इसका दशमलव में होगा, आप सीधा सीधा इसका नहीं निकाल पाओगे। तो इसकी लंबी विभाजन वाली जो है आ, वो क्या करेंगे हम, क्रिया करेंगे। देखो जो बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं इधर उधर का ना, उनको हम तुरंत अभी ब्लॉक करवा रहे हैं, फिर उनका कमेंट नहीं आएगा बेटा। इसलिए अगर पढ़ने आए तो पढ़ लो, पवन कुमार पढ़ लो, हिंदी इंग्लिश सब में बता रहे हैं बच्चा, हाँ? पढ़ना है तो पढ़ लो, नहीं पढ़ना है तो जाओ कहीं कुछ और करो। चलो समझो, तो देखो दो का जो हम यहाँ पे वर्गमूल निकालते हैं बच्चों, वो कैसे करते हैं, कुछ ऐसे करते हैं। यहाँ पे समझो, हमें क्या करना है, दो का वर्गमूल निकालना है ना, हुँ? दो का क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। तो इसको कहाँ लिखेंगे भैया, यहाँ लिखेंगे ना, क्या है ये दो, दशमलव के बाद कितने अंक तक निकालना है, हम्म, दशमलव के बाद कितने अंक तक निकालना है, इसको तो मैं फालतू कुल हर जगह फंसा दिया। आ, देखो चार अंक तक तो तीन अंक तक तो मैंने यहाँ लिखा है। मान लो इसको मैं और ज़्यादा अंक तक निकालना चाहता हूँ, तो इसमें क्या करेंगे, बार बार जीरो जीरो करके इनके क्या करेंगे, जोड़े बनाते जाते हैं। आप यहाँ पे समझो, इनके जोड़े क्या करोगे आप, एक्सपेंड करते जाओगे। मैं आपको एक प्रकार से इसमें भाग विधि से वर्गमूल भी बता देता हूँ, आप ध्यान से देखो, ये ऐसा मंत्र है जिसमें सब कवर हो जाएगा। मतलब जो नंबर पूर्ण वर्ग है उनका तो आएगा ही, जो पूर्ण वर्ग नहीं है उनका भी आ जाएगा। समझो, नंबर है दो, यहाँ पे दशमलव लगा के हमें जितने अंक तक निकालना है, देखो एक जोड़ा तो ये बन गया पहले, जैसे पांच अंक तक निकालना है तो हम जीरो जीरो के करे मिला के पांच जीरो जोड़ा बनाएंगे। ये देखो दो जोड़ा हो गया, तीन जोड़ा हो गया, चार जोड़ा हो गया, चलो पांच जोड़ा मैं पांच अंक तक निकालूंगा। आप देखोगे पांच अंक में भी ये खत्म नहीं होने वाला है। आ, मैं कैमरा आपका थोड़ा इधर मतलब साइड दिखा देता हूँ, थोड़ा ये काट रहा है हल्का सा जब भाई उधर, ये लो चलो आप समझो।
तो बच्चों ये है भाग विधि से एक प्रकार से वर्गमूल। यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कि अंडर रूट दो का मान जो तुम अभी तक रटे हो, नाइन टेंथ में यही बताया जाता है बेटा कि रूट दो का मान one point four one four होता है और तुम इसको रट लेते हो, है ना, इसी को रट लेते हो ना कि यही होता है। लेकिन ये आता कैसे है, मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ। आप देखोगे कक्षा नौ में या दस में पेपर तक में दिया रहता है, अंडर रूट तीन का मान वन पॉइंट सेवन होता है, समथिंग होता है, वन पॉइंट फोर रूट दो का मान होता है, रूट पाँच का मान कुछ ऐसे दिया रहता है। लेकिन आता कैसे, कहाँ से निकलता है, पैदा कहाँ से होता है, मैं वो दिखा रहा हूँ तुम्हें। हम्म चलो अब इसमें कितनी बार जाएगा ये वन में, वन बार जाएगा। यहाँ पे ध्यान देना थोड़ा सा, यहाँ एक आपको कंसेप्ट सीखना है बच्चा कि अगर हम वन बार भाग ले जाएंगे तो हम यहाँ भी वन लिखेंगे, ऊपर भी वन लिखेंगे, ठीक है, ये इसकी खासियत है। लेकिन इसके नीचे भी वन लिखेंगे और ये पे एक लंबा सा लाइन खींचेंगे। हम्म खुश होना इतने में समझ में आ रहा ना बच्चा। देखो अब यहाँ पर भी क्या करेंगे, हम वन ही लिखेंगे, लेकिन वन यहाँ पे कहाँ से आया, ये इसका आपस में गुणा होता है, वन वन जा वन, यहाँ पे घटा लो बच्चा कितना आ गया वन, और ये जुड़ता है। लेकिन एक बात ध्यान रहे, इसको जोड़ने पे जो आएगा यहाँ चिपकाए कि नहीं लिखोगे सटा के, इससे थोड़ा दूर लिखोगे, मतलब इधर एक गिनती लिखने की जगह बची रहनी चाहिए। समझ रहे हो कि नहीं सभी? देखो अब आगे चलो। तो बच्चों ये तो हो गया। अब हमें दशमलव के बाद वाला जोड़ा उतारना है, क्योंकि दो का भाग अब वन में जाएगा नहीं, तो हम उधर से दो जोड़ा उतारेंगे, अरे मतलब एक जोड़ा उतारेंगे, जीरो वाला ना बच्चा, ठीक है। अब ये है दो, ये है सौ। अब अगर हम तुमसे पूछें कि बच्चा दो से सौ में भाग कितनी बार जाएगा, अबे बताता क्यों नहीं, इतना देर से कमेंट किया जा रहा है, सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो लिख रहा है आर एक्स गेमिंग। बेटा तुम्हारी ज़िंदगी भी ना एक गेम बन जाएगी और तुमको लोग खेलेंगे इसे लुढ़का लुढ़का के, समझ रहे हो ना। या तो पढ़ लो, पढ़ लो, नहीं कुछ नहीं मिलने वाला है, पढ़ लो। कोरोना बैच में वैसे पास हो गए हो, हाँ जहाँ जाओगे ठोकरें खाओगे लाइफ टाइम, इसलिए पढ़ लो पढ़ लो, हाँ फालतू कमेंट करने वाले पढ़ लो। चलो देखो एम जी के भाई, एम जी के बेटा तुमको तो हम तुरंत ब्लॉक कर देंगे, अभी निकल लो यहाँ से, भाग लो। चलो अब समझो कितनी बार जाएगा, मैंने पूछा कोई नालायक नहीं बताया, लगे हैं चैटिंग करने में लाइव के लिए, इसीलिए तो इनके चुन्ना काटता है ना, लाइव करो लाइव करो तो ये सेटिंग करें, बस इनकी ज़िंदगी उसी में है, उतने में ही ज़िंदगी है। नाइन्थ में है, कक्षा आठ में है, अभी कक्षा दस में, इनको सब मालूम है ज़िंदगी में असली मज़ा क्या है, पढ़ाई वढ़ाई से कोई मतलब नहीं। समझो इधर।
तो बच्चा क्या किया मैंने, दशमलव के बाद का एक जोड़ा यहाँ उतारा, तो ऊपर क्या किया, दशमलव भी बढ़ाया, ठीक है, ऊपर दशमलव भी बढ़ाया, नीचे क्या किया, एक जोड़ा उतारा। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं पचास आएगा, वो तो ठीक है, जब सीधा सीधा भाग करते तो पचास आता। अब यहाँ देखो अगर हम एक बार भाग ले जाएंगे बच्चा तो इक्कीस आएगा, ये भाग कुछ अलग तरह की है, ठीक है। अगर एक बार ले जाएंगे तो ऊपर भी एक लिखेंगे, यहाँ भी एक लिखेंगे, देखो समझो, यहाँ भी एक लिखेंगे और यहाँ भी एक लिखेंगे, और इसका ऐसे गुणा होता है, ये समझते चलो। तो एक बार ले जाने का मतलब है बच्चा इक्कीस आएगा, दो बार ले जाने का मतलब क्या है पता है? देखो बच्चा अगर दो बार ले जाएंगे तो ऐसे बनेगा, ये ऐसे ऐसे बनेगा। अगर तीन बार ले जाएंगे तो तीन बार ले जाने का मतलब ये ऐसे बनेगा। तो बच्चा जाएगा कितनी बार भैया? हाँ कितनी बार जाएगा? चार बार जाएगा लल्लू, समझ लो प्यार से। हम्म, ये है भाग विधि से वर्गमूल। इसमें तुम्हें पढ़ा रहे हैं कि रूट दो का मान जो 1.414 रटे हो, ये तुम्हें मिलता कहाँ से, आता कहाँ से, मैं वो निकाल रहा हूँ, ठीक है, समझ लो। देखो तो इस तरह से अगर हम बात करें तो अनुभव के आधार पे आप कर लोगे बच्चा, ये फोर बार जाएगा। कितनी बार जाएगा? चार बार। मनोज, शिवम कुशवाहा, बहुत अच्छे भाई शिवम जी, वेरी गुड। चलिए तो कितनी बार जाएगा ये? चार बार जाएगा। तो बच्चों चार चौका सोलह, चार दूना आठ एक नौ, ये घटाने पर भी चार आएगा, ये इधर जुड़ जाएगा चार चार आठ। इधर थोड़ा दूर में लिखना याद रखना जोड़ के, ये नहीं कहीं सटा दो दीवार में, नहीं जगह रहने देना। चार चार आठ और ये दुई। तो बच्चा अगर ये चार बार गया तो ऊपर खोपड़िया पे भी चार लिखना है, क्योंकि वही तो आउटपुट निकल रहा है ना, वही तो काम का होगा ना हमारे बाद में। आगे समझो, देखो क्लास को पूरा देखो अगर गणित पढ़ना है तो बच्चा, जाना नहीं छोड़ के। हाँ यहाँ पे कोई नई दमेली दुल्हन नहीं आई क्या झांक लिए चल दिए, पढ़ रहे हो ना, पूरा क्लास देखो, मजा आएगा, समझ में आएगा। मान लो एक बार नहीं आया, मैं फिर बताऊंगा, आएगा, पढ़ना है तब। हाँ चलो, तो बच्चों यहाँ पे ट्वेंटी एट हो गया, ये फोर हो गया। अभी तो ऊपर हमारे जीरो जीरो के कईयों जोड़े बचे हैं ना, हाँ कईयों बचे हैं ना। देखो ये एक जोड़ा मैंने उतार लिया था, दूसरा जोड़ा उतार लो ऊपर से, क्या करोगे, दूसरा जोड़ा उतार लो। तो बच्चा दूसरा जोड़ा मैंने क्या किया, यहाँ पे उतार लिया। अब आगे समझो, अब ये अट्ठाईस हो गया ना। अब बताओ कितनी बार जाएगा इसमें भाग, कोई बताए नहीं वन। सत्यम कुमार बताओ भाई कितनी बार जाएगा? हाँ रेनू कितनी बार जाएगा बताओ। स्टडी मोटिवेशन, इसीलिए तो मैंने पंद्रह सेकंड होल्ड किया है ना कि तुम लोग सेटिंग ना कर पाओ। पंद्रह सेकंड में बीच में कई लोग के और कमेंट आ जाएंगे, तुम लोग का आएगा ही नहीं। चलो।
कितनी बार जाएगा? वन बार। ठीक है, देखो बच्चा अगर हम दो बार ले जाएं तो क्या होता, सोचो। अगर हम दो बार ले जाते तो ये दो ऐसे बनता, हाँ, दो दूना चार, दो अठे सोलह, दो दूना चार एक पाँच, पाँच सौ चौंसठ हो जाता। ये तो भैया बाप से बड़ा बेटवा हो जाता, ये अन्याय हो जाता, अनर्थ हो जाता, यानी दो बार नहीं जाएगा। यहाँ पर भाग अलग तरह की जाती है, अगर आप पढ़े हो तो समझोगे, ठीक है। तो बच्चा अगर तुम एक बार ले जाओगे यहाँ पर तभी दाल गलने वाली है, अगर दो बार ले गए ना तो दाल गलेगी नहीं, गड़बड़ा जाएगी। तो वन बार जाएगा ये तो दो सौ इक्यासी आएगा, ऊपर वन जाएगा। तो तुम्हें इतना तो समझ में आ गया कि वन पॉइंट फोर वन ये कैसे आता है इसमें ना। अब इसको घटा लो और बगल में जो जगह है वहां पे करें क्या? हम्म आ, देखो यार अब तो इसमें जगह ही नहीं है, थोड़ा मुझे जगह करनी पड़ेगी, सकेते में समधियान करना पड़ेगा। मैं नीचे दिखाऊंगा आज, चाहे तुम मेरा कुछ अलग ही चीज़ देख लो यहाँ पे जो सीक्रेट चीज़ें हैं, लेकिन मुझे दिखाना पड़ेगा ये सवाल आज। चलो देखो हटा दिया। अब समझो इनको घटाओ इनको जोड़ो, तो ये एक एक दो हो जाएगा, थोड़ा छोटा लिखूंगा आप समझना। ये आठ हो जाएगा, ये दो हो जाएगा। बच्चा इनको घटा लो, कितना आएगा भैया? शंकर राज बताओ कितना आएगा? देखो इनको घटा लो, ये नौ आएगा, दस में से एक गया नौ, ये नौ, नौ में से आठ गया एक, ये इसमें सुधार गया था, ये हो गया उन्नीस, एक सौ उन्नीस आएगा ना। ये बहुत अच्छे भाई चिराग, वेरी गुड। तो बच्चा नीचे आपको थोड़ा कम दिख रहा होगा, मैं थोड़ा कैमरा नीचे करके इसको आपको पूरा क्लियर करवा दूंगा। आ, अब मुझे बताओ ये कितना बार जाएगा भैया? हाँ चल भाई नीचे तक देख लो तुम, चलो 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 चलो, सेटिंग कर दिया मैंने, नीचे तक देख लो तुम, चलो। अब देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे समझो, देखो भाई ये जो आपका वन वन नाइन आ गया ना, ये टू टू वन आया है। अब इसमें भाग तो सीधा सीधा जाएगा नहीं, तो हम एक काम करेंगे, वो क्या है, एक काम करेंगे ऊपर का देखो, अ, मैंने एक जोड़ा उतारा था यहाँ पे, एक यहाँ पे, दो जोड़ा मैंने उतार लिया है, दो जोड़ा मैंने उतार लिया है। तो जो जो मैंने उतार लिया उसको चिन्हित कर देंगे, ये मैंने उतार लिया, ये उतार लिया। अब हम ऊपर से तीसरा जोड़ा जीरो नीचे उतारेंगे, तीसरा जोड़ा नीचे उतारेंगे, तो ये जोड़ा मैंने क्या किया, नीचे उतार लिया। अच्छा अगर मैं ना उतारता वो जोड़ा तब क्या होता, ना उतारता तो क्या होता भैया, ना उतारता तो ये दो सौ बयासी जो है अगर वन टाइम ले जाता ना तो अट्ठाईस सौ इकतीस हो जाता। कितना हो जाता, अट्ठाईस सौ इकतीस, बहुत ज़्यादा हो जाता। अब कितनी बार जाएगा सोचो जरा, इसको थोड़ा पास में लिख लो, काहे इनके बीच में इतनी दूरी रहे। चलो।
कोई बताएगा? यूट्यूब व्यूअर्स चार बता रहे हैं, राहुल यादव चार बता रहे हैं, और कोई? हम्म एनीवन? ठीक है बच्चों, देखो चार बार जाएगा। अब मैं नहीं बताऊंगा क्यों जाएगा, क्योंकि मैं कई बार बता दिया, तुम सुन नहीं रहे हो। चार बार जाएगा तो ये चार चौक सोलह, छः हासिल है एक, चार दूना आठ एक नौ, चार अठे बत्तीस हासिल तीन, चार दूना आठ तीन ग्यारह, ये इतना हो जाएगा। घटा लो इसको। सौरभ बताओ, दस में से छः गया चार, नौ में से नौ गया जीरो, आठ में से दो गया छः, बस हो गया छः सौ चार आया। बच्चा इनको जोड़ लो, चार चार आठ, थोड़ा इधर जगह छोड़ के लिखेंगे, और ये दो, ये आठ और ये दो। इतने में किसी को कोई दिक्कत नहीं ना बच्चा? तो भैया जो मैं चार बार ले गया था, ये चार ऊपर भी तो लिखा जाएगा। देखो तुम्हें कुछ समझ उमझ में आ रहा कि नहीं? ये बेटा अंडर रूट दो का मान निकाल रहा हूं मैं, कैसे होता दशमलव में। ये इतनी जो यहाँ पे ओझाई हो रही ना, इसीलिए हो रही। हम्म जो तुम्हें याद करवाया जाता ना कि याद कर ले बेटा, याद कर ले, रूट दो का मान one point four one four होता है, याद कर ले। ऐसे किताबों में मिल जाता है ना, लेकिन वो आता कैसे है, इसी में से जन्म लेता है वो। याद कर लो यहाँ से, मतलब समझ लो। तो अब कितनी बार जाएगा भाई, और ले जाएं कि नहीं? दशमलव के बाद मैंने तीन अंक तक तो ले गए, लेकिन एक अंक हम और ले जाएंगे, इतिहास रचना है। चलो ऊपर से एक जोड़ा और उतार लो। अब बताओ ये कितनी बार जाएगा, कोई सोच के बताए मुझे, कितनी बार जाएगा भाई? राहुल पांडे, चलो बताओ कितनी बार जाएगा? विजय मिश्रा। अच्छा देखो ये कितना है, साठ हजार चार सौ, और ये कितना है, दो हजार आठ सौ अट्ठाईस। तो भैया ये दो हजार आठ सौ अट्ठाईस है, मतलब अट्ठाईस अट्ठाईस है। अगर हम वन बार ले जाएंगे तो अट्ठाईस हजार दो सौ इक्यासी आएगा। एक बार ले जाने पर अट्ठाईस हजार दो सौ इक्यासी आएगा ना। एक बार ले जाने का मतलब ऐसा ही स्ट्रक्चर बनेगा, लेकिन ये अट्ठाईस हजार के लगभग आएगा, वो साठ हजार है। तो फिर क्यों ना हम दो बार ट्राई करें? हाँ, क्यों ना दो बार ट्राई करें, क्योंकि वन टाइम में बहुत कम आ रहा है। तो दो बार अगर हम ले जाएंगे, देखो बच्चा, दो दूना ये चार, दो अठे सोलह हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच, दो अठे सोलह हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच। देखो बच्चा, दो बार ले जाने पर ये छप्पन हजार पाँच सौ चौंसठ आ रहा है, मतलब सही सेटिंग हो रही है। तो ये दो ही बार जाएगा, तो दो ही बार जाएगा, छप्पन हजार पाँच सौ चौंसठ आएगा बच्चा। यहाँ पे तुम दो ही लिखोगे, यहाँ पे दो ही लिखोगे, नीचे अब बहुत ओवर हो रहा है ना। यहाँ से एक बात आपको और समझ में आई होगी कि अभी इनको घटाओगे फिर कुछ आएगा, फिर कुछ आएगा, मतलब ये कभी ख़त्म नहीं होने वाला है। जैसे हम लोगों की पीढ़ियाँ चली आई ना, हाँ, कि भाई सरकारी नौकरी चाहिए बस।
जब अंग्रेज आए थे ना, उन्होंने देश को गुलाम बनाया, सबको नौकर बनाया, पूरे देश के लोगों को। लोगों के मन में आया कि नहीं नौकरी करनी चाहिए। अब लोगों के दिमाग में वही गुलामी बैठी है आज भी, सरकारी नौकरी चाहिए। लोग लड़की की शादी देखेंगे भाई सरकारी नौकरी वाला हो, चाहे वो गोबर भरता हो, मतलब किसी सरकारी ऑफिस में, लेकिन भले प्राइवेट में वो लाखों का काम करता हो, उससे नहीं मतलब। इस मानसिकता को बदलिए, चेंज करिए, कुछ भी करिए, सरकार को गाली मत दीजिए। हम्म, कहोगे मोदी भक्त हैं का? नहीं, हम विरोधी हैं, लेकिन अपना कुछ करिए, हमारा ये मानना है। समझ रहे हो ना? ये उत्तर हो गया आपका, ये क्या हो गया आपका उत्तर हो गया, क्योंकि ये आने वाला है, मतलब खत्म होने वाला है नहीं, ये खत्म होने वाला है नहीं, ये अभी ऐसे आता जाएगा, आता जाएगा, आता जाएगा, कभी खत्म नहीं होगा। तो बच्चा इसके आगे एक और लिख लो, हमें मिल गया दो, तो ऐसे इसलिए इसको डाट डाट कर दिए थे। मतलब यहाँ पर तुम एक चीज देखो, क्या कोई गिनती बार बार रिपीट हो रही है? बोलो हाँ या नहीं। क्या कोई गिनती यहाँ पर बार बार रिपीट हो रही है? कोई नहीं दिख रही ना। मतलब देखो फोर आया है लेकिन बीच में वन आया है, फिर फोर आया, फिर टू आया, फिर कुछ और आएगा, फिर कुछ और आएगा, मतलब रिपीट नहीं हो रहा है। क्या इसमें कोई उम्मीद है कि कभी खत्म होकर जीरो हो जाएगा? नहीं, कभी नहीं होगा, क्योंकि ऊपर से तो हम जीरो बार बार उतार ही सकते हैं, नीचे कभी जीरो नहीं होगा। तो यहाँ से हमें ये सीख मिलती है, ये नंबर कैसे हैं जिनके दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हो, उसमें से ये नंबर अंडर रूट दो बहुत ही सही है, यानी जिसके कहते हैं non repeating and non terminating हो। समझ में आया ना बच्चा? तो आज मैंने तुम्हें बताया कि किस तरह से अंडर रूट दो का मान निकलता है। सबको समझ में आया? जल्दी से इस क्लास को तुरंत लाइक करो, फिर देर ना करो, ऐसे मजा नहीं आएगी। हाँ जल्दी करो भाई, तुरंत फटाफट लाइक करो जल्दी से। सभी साथी इस सेशन को तुरंत लाइक करिए, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ें, बहुत जल्दी करिए। चलो वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे। देखो सभी बच्चे जो नहीं कमेंट कर पा रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। देखो जो तो सब्सक्राइब करें वो कमेंट कर रहे हैं, मुझे पता है, क्योंकि मैंने बंद कर रखा है। जो आते हैं फोकट में देख के चले जाते हैं, ना तो सब्सक्राइब करें ना लाइक करें, वो कमेंट नहीं कर पाएंगे। तो बच्चा आप भी सब्सक्राइब कर लो, आप भी कमेंट करो। शाहिद कुरैशी, ये कौन सा जानवर भेज रहे हो? समीक्षा कुमारी, आज देखें भी हो, चलो ठीक है। तो बच्चा इनको हम मिटाएंगे, अभी स्क्रीनशॉट ले लो फट से जल्दी से, आपके पास दस सेकंड का टाइम है, स्क्रीनशॉट निकाल लो, मैं इसको मिटाऊंगा। जल्दी करो, मैं इसको ला रहा हूँ आपके लिए भिगो के रेडी करके। चलो अब एक बात बताओ, क्या इसी तरह से आप तीन का निकाल लोगे कि नहीं? अंडर रूट तीन का मान निकाल लोगे इस तरह से? सभी निकाल लोगे ना? फाइव का निकाल लोगे कि नहीं? सभी बोलो हाँ या नहीं, यस या नो, सभी बच्चे बोलो।
अरविंद निकाल लोगे ना? रवि राज, सुरेंद्र सिंह, शैलेश राज, नूब, ये नूब नाम है इनका, एन डबल डबल नहीं है दादा, एन डबल ओ बी। नूर लिख लेती तुम तब भी अच्छा लगता, हाँ ऐतिहासिक नाम। अब नूब लगा लिया, ऐसे ऐसे नाम भी आ रहे हैं नए नए ब्रांड के। कोई पंकज रखता है तो उसका भैया रंकज रख लेता है, मतलब इसका कोई मतलब भी ना रहे। बेटा नीचे ऊपर सब दिखाई दे रहा है, उसके नीचे कुछ था ही नहीं, जहां तक दिख रहा था वहीं तक था, जहां तक दिख रहा था वहीं तक था, उसके नीचे कुछ नहीं था। तो आप लोग अब मुझे पता है कि अंडर रूट तीन का भी इसी तरह से निकाल लोगे। तो बच्चों ये आपका जो क्वेश्चन है ना, एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर कौन सा था भाई, सातवां, सातवां खत्म होता है। देखो पांचवा कल मैंने बताया था, कुछ लोग कंफ्यूज थे तो मैं फिर से बताऊं क्या, सिर्फ भाग करना है बस, बहुत लंबा सा भाग जाता है, कर लोगे ना सभी? कल मैंने लगाया था, इसमें जगह नहीं है, बोर्ड थोड़ा छोटा पड़ जाता है, फिर आप लोग कहोगे फिर गलत होने लगता है। ये इतना था, आ, कितना था, एक बटा सत्रह ना भाई। देखो यहाँ पे ज़्यादा स्पेस तो है नहीं, और ये बहुत लंबी भाग जाती है, सोलह सत्रह गिनती में जाती है, ये सोलह सत्रह गिनती में जाती है तो बहुत बड़ा हो जाता है, बोर्ड में आता नहीं है। कर लोगे ना इसको, भाग करना है, भाग करके लिख देना, सोलह अंक तक जाएगा बस, सोलह सत्रह अंक तक जाएगा। बबुअन उज्जवल बनवारी आर्ट, मैंने आपका चैनल आज ही ज्वाइन किया है, पहले की क्लास देखने के बाद लाइव क्लास देख पाऊंगा? हाँ बबुआन जी बिल्कुल देख पाओगे बच्चा। क्या नाम है तुम्हारा? आर्ट, अजीब टाइप का नाम है भाई, जाओ चलो ठीक है। बनवारी चैनल की प्लेलिस्ट में है जो पहले पांच क्लास हुई उसे देख लेना। तो इसको मैं छोटा करता हूँ, ऊपर करता हूँ, उसके बाद फिर आगे बात करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। आज आपका 1.3 खत्म हो जाएगा, एक्सरसाइज 1.3 एंडिंग होने वाला भैया। हाँ बच्चा चलो, सभी बच्चे कॉपी किताब लिए हो कि नहीं? देखो यार किताब लेके पढ़ा करो, खाली हाथ तमाशा नहीं देखा करो। चलो तो अब कौन सा बताएं, आ, सात नंबर हो गया, आठ नंबर कर लोगे कि नहीं? हाँ कौन सा नंबर कराऊं क्वेश्चन? एक्सरसाइज 1.3, एक्सरसाइज 1.3 कौन सा नंबर कराऊं बताओ?
सात नंबर हो गए, आठ कर लोगे। देखो यार क्वेश्चन मिटाना पड़ता है यहाँ पे और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, तो थोड़ा टाइम आपको मैनेज करना पड़ेगा, क्योंकि ऑफलाइन क्लासें पढ़ रहे हो लाइव, इसमें जो मज़ा है ना वो ऐसे मज़ा कहाँ है। देखो बच्चा आठवां में कह रहा है कि परिमेय संख्याओं पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह के बीच की तीन अलग अलग परिमेय संख्याएं लिखिए। अलग अलग तीन परिमेय संख्याएं पूछ रहा है, किसके किसके? देखो क्वेश्चन देखो यहाँ पे समझो, क्वेश्चन समझो भैया। क्वेश्चन नंबर आठवां, पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह, पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह, इनके बीच की तीन परिमेय संख्याएं पूछ रहा है, अलग अलग तीन परिमेय संख्याएं। तो बच्चा जो पाँच बटा सात है इसको तुम भाग करो पहले, मुझे बताओ कितना आएगा। श्याम सुंदर सिंह भाग करके देखो बच्चा, तो इसको भाग करोगे तो इतना लगभग आएगा जो कि बार बार रिपीट होगा। अब भाग करके देखो पाँच में सात से, अब तुम भाग करना जानते हो, अब इतने बड़े लल्लू लाल नहीं हो कि मैं तुमको ये भी बताऊँ। हाँ, पाँच में सात का भाग कैसे करते हैं तुम करके देख लो, इतना लगभग आएगा ना। रिया पटेल आ रहा समझ में? अरुण मिश्रा, चलो फटाफट लिखे जाओ भाई। देखो क्वालिटी बिल्कुल एचडी में दिख रहा है ना। चलो, और ये जो छोटके लल्लू हैं ये कितना आएंगे भैया? जीरो पॉइंट आठ वन लगभग आएंगे। इनके ऊपर बार, सबके चुरकी में बार जम गया है, बड़े हो गए सब। हम्म, कह रहा है कि इन दोनों के बीच में कोई तीन परिमेय संख्याएं लिखिए। कितना लिखना है? तीन परिमेय संख्या लिखना है। तो बच्चा अगर तुम एक चीज देखो यहाँ पर ध्यान से, वो क्या है देखो, तो अगर हम इसमें इनके सारे नंबर छोड़ दें किनारे वाले, तो ये हमें मिलता है जीरो पॉइंट सेवन वन। बोलो मिलता है कि नहीं? हाँ, जीरो पॉइंट सेवन वन मिलता है ना। और सेवन वन के बाद क्या है? फोर है, टू है, एट है, फाइव है। मान लो कि हम इसे पूरा नहीं लिखते हैं, आ, ये क्या है? एट वन से है ना। अगर वैसे देखें तो इकहत्तर पैसा है, ये इक्यासी पैसा है, मोटा मोटा। तो भैया हो अगर हम इसके नीचे बात करें तो जीरो पॉइंट सेवन वन के बाद टू भी तो होगा, हाँ, फोर टू डॉट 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 जो भी, फिर zero point seven three four two dot dot dot, zero point seven four four two dot dot dot, और ऐसे करके जब ये आगे बढ़ता जाएगा, एक एक बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, तो बच्चा नीचे जब बढ़ोगे, हाँ नीचे बढ़ते आओगे तो एक समय आएगा जब जीरो पॉइंट एट वन और ये four two dot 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 आएगा कि नहीं? सभी बोलो आएगा कि नहीं? बोलो यस। दुर्गा, टिकम, खतिक, भाई तुम्हारा नाम बड़ा कठिन है, मैं नहीं ले सकता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। आएगा ना? तो क्या कह रहा था, इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में तीन अलग अलग परिमेय संख्याएं लिखिए। तीन अलग अलग, सॉरी परिमेय नहीं, अपरिमेय संख्याएं लिखिए। इरेशनल नंबर, रेशनल होता तो हम आराम से कर लेते। हाँ तो बच्चा तीन अलग अलग इरेशनल नंबर तुम इसको लिख दो, तीनों ये लो हो गया। चलो ये तीन अलग अलग इरेशनल नंबर हो गया, समझ गए ना। एक चीज और भी यहाँ पे याद रखना कि किन्हीं भी दो रेशनल नंबर के बीच में अनंत इरेशनल नंबर होते हैं। सही है क्या? नहीं, मैं इसकी कोई गारंटी नहीं लेता हूँ। किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, इसकी गारंटी है। यानी दो रेशनल नंबर के बीच में इनफाइनाइट रेशनल नंबर होते हैं। कितने होते हैं? इनफाइनाइट होते हैं, अनंत होते हैं। सबको समझ में आ रहा है ना? हिमांशु जी आ रहा समझ में? राजेश, राजू, इरफान, साकेत, मनोज, सबको समझ में आ रहा ना बच्चा? आ रहा ना बाबू? चलो लिख लो। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर आठवां हो गया। एक्सरसाइज 1.3 क्वेश्चन नंबर 9 देखो। एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 9 देखो। जो सिर्फ कमेंट के पीछे पड़े हैं बच्चा, हम कमेंट नहीं पढ़ेंगे, इस बात को तुम अपने दिमाग में बसा लो, क्योंकि अगर तुम्हें पढ़ना है तो कमेंट से कोई मतलब नहीं होना चाहिए, नहीं पढ़ना है तो जाओ भाड़ में। हाँ समझ गए ना भाई? मोटा मोटा हमारा यही जवाब है। अगर पढ़ना है तो कॉपी किताब लेकर के शाम को 7 बजे हमारे साथ लाइव जुड़ो। सबसे पहले क्लास को लाइक करो और दोस्तों में शेयर करो। आपके घर में जितना मोबाइल फ़ोन है, कंप्यूटर, लैपटॉप, जिसमें जिसमें भी चल सकता है, सब में वीडियो को चला दो और चला करके आवाज़ धीमा कर दो सब में, और एक में जिसमें तुम पढ़ सको उसमें बैठ के पढ़ने लगो। ये काम करो तो हम बिल्कुल फ्री में पढ़ाएंगे, घर बैठे पढ़ पाओगे। 9 नंबर क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 9। किताब लिए हो ना सभी? अच्छा एक नया कमेंट करके बताओ, जो बच्चे किताब लिए हैं वो पी लिख के कमेंट करें। पी मतलब प्रेजेंट बुक, हाँ? और जो नहीं लिए ना वो ए। जो जो बुक लिए हैं पी लिखे, पी फॉर पैरट, जो नहीं लिए ए फॉर एप्पल। कितने लोग बुक लिए हो मैं हर दिन पूछता हूँ। हमारी कोशिश है तुम हर एक कोई किताब लेके आओ, डेली किताब लेके आओ, बिना किताब के नहीं देखो। क्वेश्चन नंबर 9, जिनकी किताब नहीं है वही से चाटा कट्टा इसे देखेंगे, उनको कुछ समझ में नहीं आएगा। जिनके पास किताब है उन्हें तो समझ में आ रहा होगा।
इसका मतलब मेरी आवाज़ सुन पा रहे हो। अनुराधा ठीक है, कमेंट आ रहा है। कृष्णा, मिस लवर, अर्पित यादव, अनूप मिश्रा, पुष्पा, राहुल, सभी बहुत अच्छे बच्चे हमारे, इतने सुंदर बच्चे हमारे हैं ना, इतने अच्छे ना कि पढ़े भले ना लेकिन चैटिंग जरूर करेंगे ये। चलो तो नाइन नंबर क्वेश्चन में कह रहा बच्चों, बताइए कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं में से कौन-कौन संख्याएं सदैव परिमेय और कौन-कौन संख्याएं अपरिमेय हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ो, एक्सरसाइज 1.3, एक्सरसाइज 1.3, कक्षा 9 के एनसीईआरटी गणित, क्वेश्चन नंबर 9, एक बार फिर से पढ़ो। कह रहा बताइए कि निम्नलिखित संख्याओं में से कौन-कौन संख्याएं परिमेय मीन्स रेशनल हैं और कौन-कौन संख्याएं इरेशनल हैं। पहला ऑप्शन है बच्चा, इसको तुम सभी बताओगे, जो ना बताएगा उसको पटक पटक मारेंगे आज, इतना जान लो, क्योंकि तुम लोगों को मैं इतना पढ़ाया हूं ना, इतना अगर किसी बरधा को पढ़ाता, बैल बुद्धि को, तो वो भी गणित सीख जाता। हाँ चलो बताओ, अंडर रूट थ्री ये रेशनल है कि इरेशनल है? जो जो कह रहे हैं रेशनल है वो आर लिख के कमेंट करें, हाँ, और जो जो कह रहे हैं कि ये इरेशनल है वो आई लिखें। चलो जल्दी बताओ। P I P F F, भैया बाबू नंबर चल रहा है ना स्क्रीन पे, नोट कर लो, संपर्क कर लेना, बता दिया जाएगा जो भी कहना चाहते हो। देखो बच्चा, ये अंडर रूट ट्वेंटी थ्री है ना, ये ट्वेंटी थ्री बड़ा खतरनाक नंबर है, आ, इसकी किसी के साथ सेटिंग नहीं होती है। ये क्या है, एक प्राइम नंबर है ना, एक अभाज्य संख्या है, इसका कोई भी मतलब अपना और एक वन है जो सार्वजनिक प्रधान है, बाकी इन दोनों को छोड़ के इसकी किसी से सेटिंग नहीं होती है। मतलब किसी से इसका क्या है, मतलब इसका कोई और गुणनखंड नहीं है, ऐसा मानो गणित की भाषा में। अब मैं सेटिंग का मतलब वो बता रहा हूँ, यानी जिसकी मित्रता नहीं होती किसी से, अब तुम उसका मतलब कुछ और नहीं समझना। यानी इसके जो फैक्टर होंगे वन होंगे और ट्वेंटी थ्री होंगे, तो वो संख्याएं जिनके खुद और वन के सिवा कोई दूसरे फैक्टर ना हो, वो क्या होती हैं, अभाज्य संख्याएं होती ना बच्चा, अभाज्य होती हैं। तो ये क्या है, इरेशनल नंबर है। क्या है बच्चा ये, ये इरेशनल नंबर है, ये अपरिमेय संख्या है, ये परिमेय नहीं है, ठीक है। तो लिखोगे क्या, ये अपरिमेय है, अपरिमेय। जल्दी जल्दी करो, अभी सब्जी लाने भी जाना है। हाँ अभी सब्जी लाने जाना है, खाना भी बनवाना है, अभी लोग बनाएंगे तो उन लोग को लाके कुछ चीज़ देना पड़ेगा, तभी तो मिलेगा खाने वाने को, उनके कुछ नहीं मिलने वाला है। चलो जल्दी जल्दी खत्म करते हैं। अगला अगला बताओ, अंडर रूट दो सौ पच्चीस, ये रेफनल है कि इरेफनल है? बच्चा तुमको मैं बहुत बार पढ़ाया हूँ बाबू कि वर्ग याद कर लो, घन याद कर लो। जैसे दो का वर्ग चार होता है, तीन का वर्ग नौ होता है, पाँच का वर्ग पच्चीस होता है, छः का छत्तीस होता है, नौ का इक्यासी होता है, वैसे दो सौ पच्चीस किसी का वर्ग होता है। बताओ किसका वर्ग है? बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। अनमोल, संकेत कुमार, ठीक है बच्चा, बहुत अच्छे। तो 225 किसका वर्ग है भाई? 225 किसका वर्ग है? देखो कोई बता रहा है, फटाफट बताओ, तुरंत बताओ, देर ना करो। पंद्रह का है ना, पंद्रह पंद्रह में दो सौ पच्चीस, हाँ तो लल्लू लाल अगर पंद्रह का है तो पंद्रह तो रेफनल नंबर है, क्योंकि इसको ऐसे लिख सकते हो जो कि इक्वल है पी अपान क्यू के, इक्वल क्या है ये? ये परमीय है। क्या है ये? परमीय है। दोनों पच्चीस बता रहा है। अरे गधे, अगर ये पंद्रह का होगा तो पंद्रह का पंद्रह में गुणा करने पे आ जाएगा ना। चलो देखो, पंद्रह पच्चे, अब कह दो मुझे तो गुरुजी पहाड़ वो नहीं आता है, पहाड़ वो नहीं आता ना तो तुम्हें मैं क्या बताऊं, पहाड़ा तो याद कर लो। पंद्रह पच्चे पचहत्तर हासिल आया सात, और पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह सात, पंद्रह पाँच बीस, दो बाईस, दो सौ पच्चीस। कितने का है? पंद्रह का है ना। कितने का है? पंद्रह का है। तो बच्चों इस तरह से अगर ये पंद्रह आ गया इसका वर्गमूल तो ये क्या है? परिमेय है, रेफनल है। लेकिन कुछ लोग सोच रहे होंगे गुरुजी ये कहते तू पंद्रह निकाल दिया, ठीक है काहे नहीं निकाला, ऐसे का दुश्मनी रही। बचवा देखो इसका दशमलव में आता जो भी आता, पांच से कम आता और चार से ज्यादा आता, मतलब इसका जो आता चार दशमलव समथिंग आता दशमलव में, हाँ उसका कोई भी वर्गमूल पूर्ण संख्या नहीं मिलती, समझ रहे हो ना। रवि किशन बेटा झूठ कौन बोल रहा है? तुम पढ़ाई करने नहीं आए हो, तुम तो अपनी जिंदगी से झूठ बोल रहे हो, हाँ? दूसरे की तो बात छोड़ दो। चलो बच्चा अगला बताओ, जीरो पॉइंट तीन सात नौ छः ये रेफनल है कि इरेफनल है? बताओ। कुक विथ मीना, एंजल, सभी बताओ। छोटा भाई छोटा बताओ ना, चल बता भाई छोटा बता, चल जल्दी बता, जल्दी बता, जल्दी बता, ये रेफनल है कि इरेफनल है? देखो अगर आप लोग कोशिश करोगे तो मैथमेटिक्स बहुत आसान है। जो बच्चे गणित में कमज़ोर हैं वो PVR study app download करके जीरो लेवल से पढ़ सकते हैं, उनका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और जो कमज़ोर नहीं है, थोड़ा ताकतवर हैं, ताकतवर मतलब ये नहीं कि तुम मोटे हट्टे तगड़े हो तो तुमको मैथ आएगी, अरे भाई जो पढ़ेगा दिमाग का प्रयोग करेगा उसको आएगी।
शाम को सात बजे लाइव चलता है कक्षा नौ का, शाम को सात से रात आठ बजे, और कभी कभी अलग टाइम पे भी तुम इसे देख सकते हो, वो तुम्हारा सौभाग्य होगा जब अलग टाइम पे देखोगे। देखो ये क्या है, रेशनल है कि इरेशनल है? अ, बच्चा यहाँ पे तुम्हें एक चीज़ देखना है कि लास्ट में तुम्हें क्या देखना है, लास्ट में ये ऐसे नहीं होना चाहिए, zero point three seven nine six dot dot नहीं होना चाहिए। अगर डॉट डॉट है इसका मतलब ये ख़त्म नहीं है, इसका कोई अंत नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, इरेशनल हो जाएगा ये। लेकिन इसका देखो लिमिट है, इसके आगे कुछ नहीं है, तो भैया इसके आगे कुछ नहीं है बच्चा, बच्चा तो ये इतना ना हो जाएगा, हाँ एक दो तीन चार, भाई चार ठीक है, हम्म तो चार अंक पे दशमलव लगा तो नीचे बाद चार ठी जीरो बढ़ाओगे ना, क्यों, समझ में आया ना? तो ये क्या है, एक रेशनल नंबर है, ये परिमेय संख्या है बोलोगे, क्या है ये, परिमेय है। लेकिन इसमें का जो अगला है वो अपरिमेय है, चौथा और पांचवा दोनों अपरिमेय है। अगर इसके आगे डॉट डॉट लगे तो क्या होगा, तो वो अपरिमेय होगा, ठीक है बेटा। कुशवाहा तुम पढ़ लो तो अच्छी बात है, नहीं तुम्हारे नाम जैसा है ना वैसे तुम्हारा कर्म भी हो जाएगा, फिर क्या करोगे आगे। हम्म तो बच्चों आपका एक्सरसाइज 1.3 आज खत्म होता है, कल आपका एक नया चैप्टर होगा 1.4, कल पढ़ेंगे 1.4 अभ्यास, कल पढ़ेंगे इसको। नेक्स्ट डे कक्षा 9 की एनसीईआरटी मैथ्स की लाइव आप देख रहे हैं बिल्कुल फ्री, जितने सबको सेटलमेंट किए रहो सब आ जाए। चलिए फिर बच्चे पूरा हो गए, शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR STUDY में। मैं Rajkumar आपकी class9th की मैथमेटिक्स के साथ। बच्चों जो भी अब की बार यानी कि ये कोरोना बैच में बिना परीक्षा के कक्षा आठ में पास हो गए हैं और कक्षा नौ में आए हैं, उनके तो मालिक काली माई है। क्या होगा उनका, सोच रहे हो कि नहीं, जानते हो कि नहीं? होगा अच्छा, लेकिन उनको पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। जो अपनी पीठ थपथपा रहे हैं कि हम तो बिना परीक्षा के पास हो गए, तीर मार लिए हैं, कक्षा नौ में ना कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा। और कोरोना दादा चले गए ना, इनकी कृपा खत्म हो गई ना, तो अगले साल तुम फेल हो जाओगे नाइन में। तो इसलिए क्या करो, अभी टाइम है, अभी अभी टाइम है, क्योंकि कक्षा आठ में पास हुए हो, नौ में आप पढ़ो ईमानदारी से, प्यार से। मैं शुरू से पढ़ा रहा हूँ लाइव यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री, शाम को सात बजे से रात के आठ बजे तक हर दिन, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब करके रखो और पढ़ो। तो क्या है पहला चैप्टर, यहाँ से देखते हैं।
संख्या पद्धति चल रहा है, इसके पहले चार क्लास हम लोगों ने पढ़ लिया है, आज पाँचवीं क्लास पढ़ना है। पाँचवीं क्लास में हम 1.3 का क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। एनसीईआरटी बुक है, सभी बच्चों के लिए, सभी बोर्ड के लिए मान्य है। अगर आपका सीबीएसई बोर्ड है तब भी आप देखोगे क्वेश्चन इंग्लिश में लिखा है, बाकी है यही, कुछ और अलग नहीं है। 0.99999 को पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए और कह रहा है कि आपने उत्तर से आप आश्चर्यचकित हैं, ये बताना है। तो बच्चा देखो यहाँ पे समझो, सबसे पहले तो हम इसे पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त करेंगे। क्वेश्चन जो भी हमें दिया है, देखो क्या दिया है, zero point nine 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 ये दिया है ना, इसे पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त करना है। हम सभी जानते हैं इसकी क्या खासियत है, कितना अच्छा है कितना दुष्ट है ये, क्योंकि पहले पढ़ाया हूँ ना। तो भैया इसको तुम ऐसे भी तो लिख सकते हो, जीरो पॉइंट नाइन नाइन के ऊपर बार। सभी बच्चे बोलो यस, लिख सकते हो कि नहीं? जल्दी बताओ, लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? हाँ नितिन कुमार बेटा पढ़ लो, पढ़ लो, नहीं बहुत लात मारेंगे हम, जान लो भाग जाओगे यहाँ से। पढ़ लो चुपचाप, शांति से पढ़ लो, देखो यहाँ पे समझो, पढ़ लो, पढ़ लो, चुपचाप पढ़ लो। देखो इसको क्या करना है, अब इसे हमें पी अपान क्यू के फॉर्म में व्यक्त करना है। 1.3 में आप पढ़े थे ना इसके पहले, इसके पहले पढ़े थे, मैंने आपको पूरा तरीका बताया था ना। आप क्या करोगे, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे लेट, हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे माना। माना यक्स बराबर क्या भाई, चाहे तो इसको रख दो चाहे इसको रख दो, तो हम इसी को रख देते हैं ओरिजिनल वाला, zero point nine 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 dot dot dot, ये समीकरण एक कितना हो गया, समीकरण एक ना, समझ रहे हो कि नहीं हमारी बात? इसको आप यक्स के बराबर मान सकते हो। उसके बाद क्या करोगे, आ, समीकरण एक में, ये सब मैं तरीका बताया हूँ पहले एक्सरसाइज में, आप पढ़े हो। समीकरण एक में दोनों तरफ 10 से गुणा करने पर, दोनों तरफ 10 से गुणा करने पर, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे, जो सीबीएसई वाले बच्चे हैं या अदर राज्य वाले हैं, multiplying by ten in equation number first, बस इक्वेशन नंबर फर्स्ट लिखोगे, उसका मतलब ही है कि दोनों तरफ करना है, एक तरफ तो करना नहीं है। तो ऐसी स्थिति में बच्चा ये हो जाएगा आपका दस यक्स बराबर nine point nine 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 dot dot dot, और ये हो जाएगा आपका इक्वेशन नंबर सेकंड। ठीक है, इतना तो तुम समझ गए ना, इसमें तो कोई हैरानी नहीं है ना। हाँ, लाइफ सॉन्ग समझ में आ रहा बच्चा? गजेंद्र ओझा, मोहम्मद आजाद, चलो देखो, इतना समझ में आया? इतना आया तो छाप लो, फटाफट छाप लो, मैं इसको मिटाऊंगा आप। चलो बता देना, लिख लेना, तो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट गया हूँ, तुरंत स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट गया हूँ। हो गया स्मृति विद्यार्थी, हो गया। चलो तो स्क्रीनशॉट ले लिया करो, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा जगह नहीं कि मैं यहाँ पर उसी में लीपता रहूँगा, बहुत कम जगह है। अब आगे लिखो, देखो लिखते चलो साथ में, कॉपी पेन लेके बैठो, यहाँ पे प्रसाद नहीं मिलने वाला है, कथा हो रही, लास्ट में शंख बजेगी तो मिलेगा, मिलेगा नहीं। यहाँ पे जो मिल रहा है वो तुरंत मिल रहा है, बाद में ना मिलेगा कुछ। अब समीकरण आप लिखो यहाँ पे, आ, समीकरण दो माइनस समीकरण एक, मतलब कि इक्वेशन नंबर सेकंड से इक्वेशन नंबर फर्स्ट हमें सबट्रैक्ट कर लेना है, घटा लेना है। तो बच्चों जो दूसरा आया था वो आया था दस यक्स बराबर nine point nine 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 dot dot dot, ये सेकंड है। पहला इक्वेशन था x equal zero point nine nine, बोलो यही था ना। इनको आप सबट्रैक्ट कर लो भाई, दस यक्स से एक यक्स घटाओगे नौ यक्स आएगा, बराबर देखो ये नौ आएगा, नाइन पॉइंट जीरो आएगा। क्यों भाई, लिख लो जीरो जीरो ना, तुम ऐसे घटा लो, सब नाइन नाइन है तो जीरो जीरो हो ही जाएगा, हाँ? हो जाएगा ना। अब समझो, तो यहाँ से यक्स बराबर लिखेंगे नाइन अपान नाइन, फाइनल में आएगा वन, तो यक्स का मान कितना आएगा, कोई बताए एनीवन, बोलो एक्स का मान कितना आएगा। चलो इसको थोड़ा अलग कर देता हूँ, ये लो, ये कट जाएगा तो वन आएगा ना, यानी यक्स का मान क्या आया, एक आया। ये तो हो गया पी अपान क्यू के रूप में हो गया, इतना ही इसको लिखना था, वन अपान वन करके बराबर पी अपान क्यू कर सकते हो। इसमें एक और क्वेश्चन था, क्या आप अपने उत्तर से आश्चर्यचकित हैं, सरप्राइज हुए आप कुछ की नहीं? इसमें का कुछ नया है जो सरप्राइज होगा या आश्चर्यचकित होगा? कोई कुछ नया नहीं है। देखो मैं बताता हूँ इसका मतलब क्या है, इसमें कोई आश्चर्यचकित वाली बात नहीं, इसका पहले कॉन्सेप्ट समझ लो आप सभी, तब मजा आएगा बच्चा। देखो कॉन्सेप्ट समझो इसका। हाँ देखो एक चीज़ मैं आपको बताया था, नहीं फिर बता दूं, अगर जीरो पॉइंट तीन है, तीन के ऊपर बार है ना, तो आप इसे लिखे थे बच्चा तीन बटा नौ। अगर जीरो पॉइंट छः है, छः के ऊपर बार है, तो हम इसे लिख सकते हैं छः बटा नौ। हाँ अगर जीरो पॉइंट सात है, सात के ऊपर बार है, तो हम लिख सकते हैं सात बटा नौ। तो इसी क्रम में भैया हो जीरो पॉइंट नाइन था, नाइन के ऊपर बार था, तो इसे हम लिखे नौ बाई नौ, ये कट गया तो वन आ गया, इसमें कोई नया नहीं हुआ है।
समझ गए ना, इसमें कोई सरप्राइज नहीं है, सब पुराना ही है। <clears throat> ये चीज़ आप याद रखना। हाँ एक चीज़ और समझ लो, अगर इसमें दो गिनती के ऊपर बार है तो भैया उधर डबल नाइन लिखोगे नीचे। ये ट्रिक है, जो कंपटीशन की परीक्षा देते हैं उनको ये सिखाई जाती है, ये ट्रिक है। समझ गए ना। जितने बच्चे जुड़े हैं सभी क्लास को लाइक करें। अगर यूट्यूब पे फ्री पढ़ना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, नहीं तो मैं पढ़ाऊंगा नहीं, याद रखना, ठीक है, क्योंकि रिक्वेस्ट करने से कुछ होता है नहीं। जितने भी आपके दोस्त हैं, सहेली सहेला हैं, जो भी हैं, सबको शेयर करो क्लास, सबको लेके आओ। यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री पढ़ाएंगे। आपकी साइंस की और इंग्लिश की क्लास भी हम बहुत जल्दी शुरू कर देंगे, सारा विषय पढ़ाया जाएगा कक्षा नौ के लिए। लेकिन तुम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जोड़ो, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार बच्चे, जितने बच्चे जुड़ेंगे उतनी बड़ी क्लास चलेगी। कई बार रिवाइज करवा देंगे। नाइन्थ कर मजबूत कर लिए ना, बोर्ड में हंड्रेड परसेंट टॉप करोगे कक्षा दस में, क्योंकि नींव कक्षा नौ से ही पड़ती है। और कक्षा नौ में जो लत्ताई कर लिए ना, कक्षा दस में फिर कुछ नहीं होंगे, गोबरे भरेंगे बस, समझ लो। इसलिए कक्षा नौ में अच्छे से पढ़ लो। पुष्पलता समझ में आ रहा है? मनोज सिंह, तो ये मिटा दो, अब हो गया। स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो भैया। अगला क्वेश्चन देखो।